पहला ही क्वेश्चन है, थोड़ा सा अच्छा प्यारा सा question. In sociometric method the superstar is one who. Sociometric method में यानी समाजमिति विधि में सुपरस्टार हम उस व्यक्ति को कहेंगे जो, पहला ऑप्शन है who is chosen by maximum number of persons, जो ज्यादा लोगों से, ज्यादा लोगों के द्वारा चुना जाए, या फिर is chosen by multiple pairs, कई जो पेयर्स हैं वो उसको चूज करें, बोथ ऑफ दीज या फिर नन ऑफ दीज। फटाफट से आंसर कीजिएगा। Happy to see you. Same here Praveen ji, आप सभी को देख करके बहुत खुशी हुई। नाम लीजिए, शैली कानपुरे, आंसर कीजिए। अब नाम बाद में होगा, पहले आप आंसर कीजिए। बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, सही है, सही है, ग्रेट। आंसर इसका ए नहीं होगा, आंसर होगा both of these, both of these. ठीक है बात, यानी कि दोनों ही। समाजमिति विधि क्या है? बेसिकली देखा जाता है कि सोशल ग्रुप में, आप एक पर्टिकुलर ग्रुप में या क्लासरूम में अगर हम बात करें, कौन किससे कितना सपोर्ट में है, किसके कौन किसके साथ है, कैसे रिलेशंस हैं एक बच्चे के आपस में, है ना। जैसे मॉनिटर भी चूज किया जाता है तो हाथ खड़े करवाए जाते थे, तो देखा जाता था भाई कितने लोग इसके सपोर्ट में हैं इस बच्चे के। तो इस चोजन बाय, तो उससे पता लगेगा कि कैसे रिलेशंस हैं बाकी लर्नर्स के बीच में, जो बाकी स्टूडेंट्स हैं उनके बीच में। तो who is chosen by maximum number of persons, जो ज्यादातर नंबर, ज्यादातर लोगों के द्वारा चुना जाए, या फिर is chosen by multiple pairs, अगर पेयर्स की बात हो रही है या बेसिकली ग्रुप्स की बात हो रही है तो वहां भी यही देखेंगे। सुपरस्टार उसको कहेंगे जो ज्यादा लोग जिसको सपोर्ट कर रहे हैं एक तरीके से, यहां इस केस में कह सकते हैं। तो सी ऑप्शन इसका सिंपल सही आंसर हुआ। समाजमिति विधि बेसिकली सोशल रिलेशंस को आपकी स्टडी करती है कि देख लीजिए ये जितने ग्रीन और रेड वाले लोग हैं ये एक साथ हैं, ये एक साथ हैं, मतलब और इन सब के रिलेशन है आप, आपस में, तो आपके एक सोशल ग्रुप में आपस में कैसे रिलेशंस हैं वो दर्शाती है समाजमिति विधि। ठीक है बात, जल्दी हो जाएगा हिंदी में सुधार, दो चार दिन ही लगेंगे मुश्किल से। जैसे ही वो सुबह वाला सेशन शुरू होगा शाम की सीरीज सुधर जाएगी अपने आप, इसको कुछ करेंगे इसका, है ना। तो ये समाजमिति विधि में सोशल रिलेशंस को स्टडी किया जाता है बच्चे के या जो भी आसपास जिसके भी बारे में बात हो रही है, है ना। ठीक है बात। नित्या, बहुत बढ़िया नित्या, आंसर कीजिए फटाफट से। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं, नाम को छोड़िए लास्ट में देखेंगे अब नाम। क्वेश्चन देखिए, who has propounded the theory of insight, यानी कि अंतर्दृष्टि के सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया है? थॉर्नडाइक, गेस्टाल्ट साइकोलॉजिस्ट, हेगार्टी या फिर स्किनर? बताइए एक बार। हाँ, एमपीटेट जब आएगा तो कुछ सेशंस स्पेसिफिकली बना दिए जाएंगे, टेंशन लेने की कोई बात ही नहीं है। और अभी जो सीरीज शुरू होगी ना, वो सुबह में जो cdp का चैप्टर वाइज रिवीजन है वो एमपीटेट वालों को भी काम आएगा और जितने भी टीचिंग एग्जाम है सभी के लिए काम आएगा। स्मार्ट बोर्ड पे करेंगे। स्किनर क्यों होंगे भाई, कौन से स्कूल में स्किनर पढ़ लिया? गेस्टाल्टवाद है ये, गेस्टाल्ट साइकोलॉजिस्ट हैं जो होल में विश्वास रखते हैं, और इसमें भी गेस्टाल्टवादियों में भी कौन है, कोहलर हैं, वोल्फगैंग कोहलर, जिन्होंने सुल्तान नाम के चिंपैंजी पर प्रयोग किया था। रे सुल्तान नहीं है, ये नॉर्मल चिंपैंजी है एक, ठीक, जिसमें ये देखा कि इंसाइटफुल लर्निंग यानी एकदम से एक इंसाइट आएगी, एकदम से एक आइडिया आएगा, एक बल्ब जलेगा एक तरीके से, है ना, और एकदम सडन सॉल्यूशन आपके दिमाग में आएगा। आपने कोई क्वेश्चन सॉल्व कर रहे थे, कोई प्रॉब्लम आ रही थी, नहीं सॉल्व हो रहा था, आप जाकर के खाना बनाने लगे, एकदम से आइडिया आया, यार इस प्रॉब्लम को तो ऐसे सॉल्व कर सकता हूँ। That means gestalt जो है एक होल में देखता है, एक्सपीरियंसेस के बेस पे एक सॉल्यूशन आएगा, है ना, एक आइडिया आएगा, एक इंसाइट आएगी। Sudden solution is the rule in insightful learning. ठीक है बात। गेस्टाल्ट साइकोलॉजिस्ट बेसिकली होल के रूप में बात करते हैं, whole is greater than the sum of its parts, ये कहते हैं, जो कि अरिस्टोटल ने कहा था। इसके अलावा अगर गेस्टाल्टवाद को जन्म किसने दिया तो वर्टहाइमर, कोहलर, कोफ्का और आपके कर्ट लेविन भी इससे जुड़े हुए हैं। ठीक है बात, आगे बढ़ेंगे। और बेसिकली जो कोहलर हैं वो एक गेस्टाल्टवादी हैं, तो इसलिए गेस्टाल्ट थियरी थियरिस्ट का नाम दिया हुआ है, कोहलर का नाम नहीं दिया हुआ। अगर कोहलर होता तब भी सही होता, दोनों में से एक ही का नाम देते, है ना। तो थियरी ऑफ इंसाइटफुल लर्निंग में क्या था, कुछ चिंपैंजी पर प्रयोग हुआ था, जिसमें से फेमस चिंपैंजी है सुल्तान, जिसको कुछ ऐसी सिचुएशन दी गई कि वो केलों तक खुद नहीं पहुंच सकता था, सीलिंग में बनानास को लगा दिया गया और उसने फिर अलग-अलग सूझ आई उसको, बहुत सारे ट्रायल किए, उसने देखा, मतलब चीजें करके देखी, लेकिन वो चीजें सॉल्व नहीं हो रही थी, तो वो बैठ गया थोड़ी देर के लिए और फिर एक इंसाइट आता है उसे कि बॉक्स के ऊपर बॉक्स रख के वो वहां तक पहुंच सकता है, यानी आइडिया आया, है ना, एक आइडिया आया। ये परसेप्शन पर बेस्ड काम करती है, उसने परसीव किया सिचुएशन को पूरी होल के रूप में और एक आइडिया जनरेट हुआ, एक इंसाइट आई, एक बल्ब जला। ठीक है बात क्लियर हो गई बात यहां तक कि आगे बढ़ेंगे। मिस्टर राहुल नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए थोड़ा। क्वेश्चन नंबर थ्री है, according to McDougall every instinct is associated with. McDougall की यदि हम बात करें तो इन्होंने इंस्टिंक्ट की थियरी दी है। इंस्टिंक्ट क्या है? वो प्रवृत्तियां जिनको आपको सीखना नहीं पड़ता, जो नेचुरल होती हैं, इनेट बिहेवियर्स होते हैं आपके। इसमें तीन चीजें होती हैं, परसेप्शन, बिहेवियर और आपका इमोशन। तो यहां बात हो रही है इंस्टिंक्ट जो है, हर एक इंस्टिंक्ट, कुछ 14 इंस्टिंक्ट दिए हैं, 14 किसने, विलियम मैकडूगल ने। और ये 14 इंस्टिंक्ट किससे जुड़े हुए हैं? कॉग्निशन से, इमोशन से, सेंसेशन से या फिर थिंकिंग से। आज स्पीड थोड़ी सी तेज रहेगी ताकि थोड़ा सा आप जाग करके एक टेस्ट के रूप में ले सके। बहुत आप आराम से लड्डू लड्डू खेल रहे हैं क्वेश्चन में, आज थोड़ा सा बादाम खाइए, हैं बताइए एक बार। जस्ट एंड क्वेश्चन ही है गायत्री, मैं ऑलरेडी लेट हूं आज भी, जवाब दीजिए। और सेशन पसंद आए तो लाइक शेयर भी कीजिएगा। बताइए एक बार। सिंपल आंसर है, हर एक इंस्टिंक्ट आपका एक इमोशन से, एक संवेग से जुड़ा हुआ है। यानी मान लीजिए एस्केप एक इंस्टिंक्ट हुआ तो इससे जो आपका इमोशन जनरेट होगा वो होगा फियर, ठीक। तो इस तरीके से कुछ चौदह इंस्टिंक्ट दिए हैं और वो चौदह के चौदह इंस्टिंक्ट किसी एक संवेग से जुड़े हुए हैं। अगर आप लिस्ट देखेंगे कभी तो डिस्कस करेंगे एक अलग से थियरी में। जैसे फूड सीकिंग से कौन सा इमोशन आएगा, हंगर का, एस्केप से फियर का, कॉम्बैट से एंगर जनरेट होगा, सोशल इंस्टिंक्ट से फीलिंग ऑफ लोनलीनेस आएगी, क्यूरियोसिटी से वंडर जनरेट होगा। तो हर एक इंस्टिंक्ट से जो है आपका एक इमोशन जनरेट होगा जो कि एक नॉर्मल बात हुई, किसके द्वारा? विलियम मैकडूगल के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, giving the meaning to sensation on the basis of past experience is called, यानी कि पुराने अनुभवों के बेसिस पर आप जब किसी संवेदना को, किसी सेंसेशन को एक मीनिंग देते हैं, एक अर्थ देते हैं कि भाई ये सेंसेशन है, इसका ये मीनिंग हो सकता है, या ये आपने समझा उससे, क्या कहलाएगा? सेंसेशन, परसेप्शन, मोटिवेशन या इमेजिनेशन? बताइए फटाफट से आंसर कीजिए, है ना। आर्य इंग्लिश ऑनर्स है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, सबको फ्रीडम है, है ना, आज़ादी का अधिकार है। और जो यूट्यूब है एक ओपन प्लेटफॉर्म है जिसका जो मन करे वो कह सकता है, बट फिर भी हमें रिस्पॉन्सिबल होना चाहिए अपने शब्दों के लिए हमेशा ही, और सब में इतनी समझ नहीं होती है तो बुरा ना माना करो कुछ लोगों का, उनका कुछ नहीं हो सकता है, उन्हें यही करना है जीवन भर। देखिए एक बार, परसेप्शन कहलाएगा जब आप किसी सेंसेशन को एक मीनिंग दे देते हैं। हम कहते हैं ना इसका एक परसेप्शन बना लिया है हमने इस चीज को कि ये चीज है, यानी पैसा है तो बड़ा खुश होगा इंसान, बहुत बड़ा आदमी होगा, है ना। परसेप्शन है जस्ट एक, कुछ सेंसेशंस के बेसिस पे बेसिकली हम अपने सेंसेस से देखते हैं आसपास चीजें, वो परसीव करते हैं अपने दिमाग में, जो हमारे सेंसेस या हमारी जो भी सेंसरी ऑर्गन्स हैं वो हमें क्या देते हैं, एक सिग्नल देते हैं, परसेप्शन बनाते हैं हम सिचुएशन का या चीजों का, और फिर वो हमारा एक कॉन्सेप्ट तैयार कर देती हैं। ठीक, तो जब हम सेंसेशंस को एक पास्ट एक्सपीरियंसेस के बेसिस पे एक मीनिंग दे देते हैं, जो चीजें पहले भी हुई हैं, तो वो एक परसेप्शन क्रिएट हो जाएगा, एक धारणा बन जाएगी अगर मैं कहूं तो। ठीक है बात, बी ऑप्शन क्लियर हो गई बात, आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number five, five year old Mohan has mental age of eight, what is his IQ? IQ का फॉर्मूला यदि आपको नहीं है याद तो मैका से याद कर लीजिएगा, एम ए सी ए, ठीक है, एम ए सी ए यानी मानसिक आयु बटा वास्तविक आयु इंटू हंड्रेड। ठीक, अब एक बच्चा है पांच साल का, इसका मतलब उसकी क्रोनोलॉजिकल जो जन्म तिथि जब से वो पैदा हुआ है वो पांच साल है। मानसिक आयु कितनी है, मेंटल एज एट वर्ष यानी एट ईयर्स, तो आठ है, और ये आपका क्या हो गया, कर लो इसको अपना आप कर लो, ठीक, तो ये ट्वेंटी टाइम्स, ठीक बात, एक सौ साठ आ जाएगा। आईक्यू कितना आ गया, वन सिक्सटी, सिंपल बात। वैसे भी अगर मेंटल एज जो है सौ, इससे वास्तविक आयु से ज्यादा है, that means सौ से ऊपर ही जाएगा, है ना, तो सिंपल है, वन सिक्सटी गया फिर। ठीक बात, क्लियर हो गई बात, यहां तक की कहानी पूरी हुई, आगे बढ़े अब। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ग्यारह मिनट के अंदर हमारे साथ कुछ तीन हजार एक सौ छब्बीस लोग जुड़ चुके हैं और सिर्फ सोलह सौ लोग हैं जो महान आत्माएं हैं, जो इतनी पॉजिटिव हैं, जो आते ही लाइक करते हैं, एक पॉजिटिविटी को फैलाने का काम करते हैं। तो ये आईक्यू का फॉर्मूला दिया किसने था? तो ये विलियम स्टर्न ने उन्नीस सौ आठ में पहली बार दिया था, स्टर्न ने। और इसको जो रिवाइज किया गया हंड्रेड लगा करके, वो लुइस थर्स्टन ने किया, नहीं टर्मन।
इसको जो रिवाइज किया गया वो टर्मन ने किया स्टैनफोर्ड में, और इसमें जो मेंटल एज का कॉन्सेप्ट है वो दिया है बिने ने। इसमें तीन लोगों का काम है तो इसको ध्यान में रखिएगा। जो आईक्यू का कॉन्सेप्ट है, ये जो आईक्यू टर्म है इंटेलिजेंस कोशेंट, बुद्धि लब्धि, इसको विलियम स्टर्न ने दिया। ये जो फॉर्मूला है इसको रिवाइज किसने किया? टर्मन ने किया हंड्रेड लगा करके। एमए जो है यानी कि मानसिक आयु, उसको दिया बिने ने, जो एल्फ्रेड बिने, जिनको फादर ऑफ इंटेलिजेंस टेस्टिंग कहा जाता है, जिन्होंने पहला इंटेलिजेंस टेस्ट उन्नीस सौ चार में दिया था। क्लियर है बात, अपने एक एसोसिएट साइमन के साथ मिलकर के। ठीक, तो ये चीजें हमें ध्यान में रखनी होती हैं, छोटी छोटी सी चीजें होती हैं, एक नंबर दिला देती हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, which of the following is not the cause of forgetting. इनमें से कौन सा एक भूलने का कारण नहीं है, है ना, भूलना मुमकिन नहीं है, तो जरा बता दीजिए क्यों नहीं है। बेसिकली कौन सा एक भूलने का कारण नहीं है, है ना, फॉरगेटिंग का रीजन नहीं है, वही क्यों, क्यों नहीं, आप क्या भूल क्यों नहीं पाते हैं चीजें। Under learning, desire to remember, mental conflict या फिर डिफेक्टिव मेथड्स ऑफ रिमेम्बरिंग। ऐसे हिमेश रेशमिया को याद नहीं करना है यहाँ पे, और फटाफट से बता देना है कि कौन सा एक भूलने का रीजन नहीं है, क्यों आप भूल नहीं पाते हैं चीजें, बताइए एक बार। बहुत ही बढ़िया, गजब, बहुत बढ़िया। स्पीड से ही प्रैक्टिस करेंगे, अब थोड़ा सा एनर्जी की जरूरत है, जाग जाइए, ऐसे नींद चैन से सोना है तो जाग जाइए। पता नहीं किसका डायलॉग है, ये तीन दिन से मेरे दिमाग में चल रहा है। आंसर करो एक बार। सिक्स्थ का बी, बी मतलब डिजायर टू रिमेंबर। एग्जैक्टली, जब आपकी इच्छाएं खत्म नहीं हो रही हैं भूलने की, आपकी इच्छा है याद रखने की, तो भूलोगे कैसे? फिर रहो दुखी, खाओ दवाइयां, रहो परेशान, है ना। तो याद करने की इच्छाएं यदि बरकरार हैं तो याद रहेगा ही, फिर भूला थोड़े ना जाएगा। तो फॉरगेटिंग जो है वो एक कब हो सकता है फॉरगेटिंग? जब लर्निंग ठीक से ना हुई हो, कुछ मेंटल कॉन्फ्लिक्ट, दुविधा चल रही हो, तब आपकी मेमोरी पर फर्क पड़ता है, और डिफेक्टिव मेथड हो याद करने का। कई लोगों ने तो जो थियरी है उस थियरी से बड़े शॉर्टकट बनाए हुए हैं, डिफेक्टिव मेथड है याद करने का, शॉर्ट, हर चीज के शॉर्टकट याद किए हुए हैं, और फिर जब जिस दिन वो थियरी आएगी तो वहां थियरी याद नहीं आएगी और शॉर्टकट ढूंढते घूमेंगे कि भैया ये क्या था। तो ज्यादा शॉर्टकट में भी नहीं पढ़ना होता, कोशिश कीजिए मल्टीपल टाइम्स रिवीजन हो और इतने शॉर्टकट याद ना रखें कि थियरी अलग से याद रखनी पड़े और शॉर्टकट अलग से याद रखने पड़े। ठीक है बात, एग्जैक्टली डिजायर टू रिमेंबर, ये देखो कई लोगों को बिल्कुल बातें समझ में आती हैं। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन है आपके सामने। The science which deals with the methods of collecting, classifying, presenting, comparing and interpreting numerical data is called. भाई कौन सी साइंस है? एक विज्ञान है किसका, जिसमें कुछ मेथड्स हैं किसके, डेटा को कलेक्ट करने के लिए, जिसमें आप इकट्ठा कर रहे हैं डेटा, क्लासिफाई यानी कि वर्गीकृत कर रहे हैं अलग-अलग कैटेगरीज में, प्रेजेंट कर रहे हैं, कंपेयर कर रहे हैं और इंटरप्रेट कर रहे हैं कि इससे निकल करके क्या आया, इसका मतलब क्या है, इतने परसेंट लोगों ने ये किया तो उससे क्या एक मैसेज क्या निकल के आया, कलेक्ट किया, क्लासिफाई किया, इंटरप्रेट किया, ये सब चीजें किस एक साइंस में आएंगी। जवाब दीजिएगा, अगर स्पीड बहुत तेज हो तो एक बार कमेंट करके बता दीजिएगा, बहुत दिन बाद इतनी तेज स्पीड आई है। आंसर कीजिए एक बार। स्टैटिस्टिक्स है, मैथमेटिक्स है, ज्योमेट्री है या प्रोबेबिलिटी है? विच साइंस इज दिस, बताइए एक बार।
<laughs> बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। देखो मिनी मोनिका कितनी समझदार हो गई है LetsLEARN पे पढ़ पढ़ के, हैं? आंसर कीजिए एक बार। स्टैटिस्टिक्स, अब ये तो सबका दिमाग है, सबके, सबके परसेप्शन है, कौन कहाँ जोड़ दे किस चीज को, है। स्टैटिस्टिक्स यानी कि सांख्यिकी, जिसमें हम बेसिकली स्टैट्स आपने शायद इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ा होगा अगर इकोनॉमिक्स रही होगी या फिर कॉमर्स में भी ऑब्वियसली होता ही है, है ना। तो स्टैट्स में क्या होता है, हम डेटा इकट्ठा करते हैं, रिसर्च वगैरह में भी ये चीज काम आती है। डेटा इकट्ठा करते हैं, क्लासीफाई करते हैं, प्रेजेंट करते हैं, कंपेयर करते हैं बाकी जो लास्ट टाइम कितना रहा था, क्या इंक्रीमेंट है, और इंटरप्रेट करते हैं इस डेटा को। ठीक है बात, तो ये भी आपका इसी का हिस्सा है थोड़ा बहुत। नेक्स्ट है आपका which among the following is different from the characteristics of a good test, यानी कि इनमें से कौन सा एक जो है वो डिफरेंट है किससे, एक अच्छे टेस्ट की विशेषता नहीं है, है ना, डिफरेंट है। अगर क्वेश्चन ध्यान से नहीं पढ़ा तो एक नंबर चला जाएगा। बताइए एक बार, आंसर कीजिए। Thank you Shivangi Chaudhary, my answer is correct. Thank you Diksha, Sachin, answer कीजिए फटाफट से। रिलायबिलिटी है, वैलिडिटी है, ऑब्जेक्टिविटी है या एप्टीट्यूड है? एप्टीट्यूड बताइए एक बार। मैम cdp के कीवर्ड्स करवा दीजिए आप, करा देंगे अभिषेक, है ना, करा देंगे, कोई दिक्कत नहीं। मुझे एक लिस्ट बनानी पड़ेगी कुछ वीडियोस के लिए ना, आप लोगों की बहुत सारी डिमांड्स हैं जो पूरी करनी है धीरे धीरे। डी ऑप्शन कह रहे हैं कई लोग, हम्म, बहुत ही बढ़िया, एप्टीट्यूड जो है बिल्कुल सही है। क्यों? क्योंकि पूछा है different from the characteristics of a good test, मतलब अच्छे परीक्षण की विशेषताओं से अलग है। तो यह भी एक तरीका है पूछने का, क्वेश्चन को पढ़ के समझना है सबसे पहले। लीस्ट लिखा हो, नॉट लिखा हो, एक्सेप्ट लिखा हो, डिफरेंट लिखा हो, ये सब क्या है, एक तरफ ही इशारा कर रहे हैं कि क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ के सॉल्व कर दीजिए, नहीं तो एक नंबर चला जाएगा मजाक मजाक में। ठीक है बात। अगर मैं अच्छे टेस्ट की विशेषताएं जानने की बात करूं तो तीन चीजें बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण होती हैं। वो तीन चीजें कौन सी हैं? रिलायबिलिटी, वैलिडिटी और आपका ऑब्जेक्टिविटी। आरवीओ से भी चाहो तो याद रख सकते हो। रिलायबिलिटी मतलब आप जितनी बार सेम सैंपल पर टेस्ट करें उतनी बार सेम रिजल्ट आए, यानी वो दोस्त आपका रिलायबल है, जब भी आपको उसकी जरूरत पड़ती है वो हमेशा तैयार होता है, यानी कि प्रेजेंट होता है, है ना, विश्वसनीय है। तो ये जो टेस्ट है ये विश्वसनीय है। अगर सेम बच्चे हैं, आप उनको दोबारा भी टेस्ट दे दें लेकर के और उनको कोई बुक पढ़ने का मौका ना दें तो सेम रिजल्ट आए। वो होता है ना, जैसे पेपर जब चल रहा होता है टेस्ट वगैरह में आपने देखा होगा स्कूल में कोई बच्चा है जो चीटिंग कर रहा है तो टीचर क्या करेगा, कॉपी ले लेगा कि दूसरी दे दी ब्लैंक कि इस पे लिख लो अगर तुमने खुद ही किया है तो। अगर खुद करके भी उतने ही नंबर आ जाए जितना उसमें लिखा था, that means reliability है टेस्ट में, है ना।
और अगर हम बात करें वैलिडिटी की, तो वैलिडिटी क्या है? जिस उद्देश्य के लिए बनाया गया है टेस्ट, यानी टीचिंग एप्टीट्यूड का टेस्ट है अगर सी टेट, तो वो टीचिंग एप्टीट्यूड के क्वेश्चंस उसमें होने चाहिए कि टीचर एलिजिबिलिटी को चेक कर सके, ऐसा ना हो कैट के क्वेश्चंस हो, है ना। जैसे कई लोग ऐसे मॉक टेस्ट मार्केट में आजकल अवेलेबल हैं जहां उनका कोई संबंध नहीं है रियल एग्जाम से, बस मुश्किल मुश्किल क्वेश्चन डाल दिए हैं बिना वजह ही, तो वो क्या है, वैलिड नहीं हुए। जो उद्देश्य है, जिस चीज के लिए वो बने हैं, वैध नहीं है। ऐसे आप ट्यूबलाइट भी खरीद के लाएंगे तो उस पर भी लिखा होगा वैलिड, दैट मींस जिस चीज के लिए बनी है उस चीज में के लिए वैध है। फिर है आपका ऑब्जेक्टिविटी, यानी कि ऐसा ना हो आपको पता ही ना लगे सही आंसर है क्या, तो सही और गलत के बीच में जो निर्धारण है वो क्लियर कट होना चाहिए। ठीक है, बात क्लियर हो गई बात? पता नहीं आजकल नोटिफिकेशन में कुछ समस्याएं चल रही हैं, आप लोग खुद आ जाया कीजिए, नाइन और नाइन थर्टी सेशन शुरू ही हो जाता है, एक बार कम्युनिटी टैब चेक कर लिया करो। क्वेश्चन नंबर नाइन है, what is the factor influencing physical development? शारीरिक विकास को प्रभावित करने वाला कारक पूछा है हमसे, जवाब दीजिए फटाफट से। कल चार बजे भी ज्वाइन कर लीजिएगा, ईवीएस का बहुत मजेदार सीरीज चल रही थी, लास्ट सेशन है कल, वो स्पेशल क्लास सभी के लिए फ्री होती है अनअकैडमी पर। हम्म, और यहाँ भी दो सेशन करेंगे। अमन सिंह नाम तो ले लिया आपका, जवाब दीजिए आप। हेरिडिटी है, एनवायरमेंट है, स्पोर्ट्स एंड एक्सरसाइज है, ऑल ऑफ दीज है, तो ऑब्वियसली ऑल ऑफ दीज है। ऑल ऑफ दीज के ज्यादा चांसेस होते हैं, यदि आप दो ऑप्शंस में फंस रहे हो तो फिर आप इसके साथ जा सकते हैं, अगर तुक्का ही लगाना हो तो ये वाला तुक्का ज्यादा अच्छा रहेगा, नन ऑफ दीज की प्रोबेबिलिटी कम होती है सही होने की। ठीक है बात। तो अगर हम बात करें तो कौन सा एक फैक्टर है, कौन सा एक तत्व है जो शारीरिक विकास को प्रभावित करता है, तो आपका स्पोर्ट्स और एक्सरसाइज भी। भाई अगर आप स्पोर्ट्स और एक्सरसाइज बच्चे को पहले से ही करा रहे हैं तो क्या होगा, वो फिजिकली ज्यादा बेहतर होगा, उसका मोटर डेवलपमेंट ज्यादा अच्छा होगा, एनवायरमेंट भी अगर अच्छा मिलेगा, ऑब्वियसली एनवायरमेंट में वही है कि खाने से लेके न्यूट्रिशन से लेके आपकी ट्रेनिंग से लेके और सारी चीजें होंगी, मेंटली और फिजिकली एक हेल्दी एनवायरमेंट होगा। और हेरिडिटी भी इंपॉर्टेंट होती है, यदि आपको जीन्स ही छोटी हाइट के मिले हैं तो आप कितना भी खा लीजिए वो कोई छह फीट नहीं हो जाएंगे, या बहुत सारी और भी चीजें होती हैं, तो वो जो हेरिडेटरी स्ट्रेंथ है वो भी मैटर करेगी। ठीक, तो सारी ही चीजें मैटर करेंगी आपके शारीरिक विकास में। कितने प्रकार के विकास हैं, तो जो तीन है वो ब्रॉड हैं, या चार से ज्यादा आप नहीं मानेंगे। फिजिकल, कॉग्निटिव, सोशल और इमोशनल। सोशल इमोशनल एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं। कॉग्निटिव में लैंग्वेज डेवलपमेंट आता है, फिजिकल में मोटर डेवलपमेंट जिसमें ग्रॉस और फाइन मोटर स्किल्स आती हैं, है ना। तो स्पीड थोड़ी सी तेज है, वही लोग कोप अप कर पाएंगे जिन्होंने पहले कुछ पढ़ा हुआ है। ठीक है बात, नाम ले लिया मजहर आपका। आगे बढ़ते हैं, तो ये चार प्रकार हैं जो ब्रॉड डोमेन्स हैं किसके, विकास के बड़े बड़े पक्ष कह सकते हैं, जिसमें शारीरिक, संज्ञानात्मक, सामाजिक और सांवेगिक। क्लियर हो गई बात? आगे बढ़ते हैं इसी बात पर। क्वेश्चन नंबर टेन आज के लिए last, who among the following described reflective thinking? बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन, बहुत ही काम का क्वेश्चन है ना। देखिए एक बार, इनमें से कौन से एक व्यक्ति ने चिंतनशील चिंतन की बात की है, है ना, बात की है। डुई है, रॉस है, वुडवर्थ है या ड्रेवर है? जवाब दीजिए।
सब समझ आ रहा है, बहुत बढ़िया रोहित चंद्रा जी। आप ऐप आ गया क्या? ऐप बहुत जल्दी आएगा, बहुत ही जल्दी आएगा। आपको मेरी एनर्जी से लग रहा होगा कि बस अब आग लगने ही वाली है, है ना? <laughs> तो, तो बताओ एक बार, हम तो नौ बजे आके ही धूम मचा देते हैं। बहुत बढ़िया, आंसर कीजिए। सब तुक्के लगा रहे हैं एक से कोई ना कोई, सब अलग अलग हैं। पहले लाइक शेयर कीजिए, फिर तसल्ली से आंसर कीजिए, और आउट ऑफ टेन कितने ठीक हों वो भी बताइएगा। यहाँ आंसर होगा डुई। बेसिकली डुई कहते हैं, जॉन डुई आपके, कि जो रिफ्लेक्टिव थिंकिंग है वो एक बच्चा एक्टिवली जब वो ये देख पाए, ये इस चीज का चिंतन कर पाए, उस चीज पर प्रकाश डाल पाए, रिफ्लेक्ट कर पाए कि उसकी जो लर्निंग है वो अभी किस हद तक है, उसको अभी आगे कितना सीखना रहता है, गैप कहाँ है, उसको फिल कैसे करना है। अगर गैप है, जैसे आप मान लीजिए केवीएस की तैयारी कर रहे हैं या सीटेट की तैयारी कर रहे हैं, तो आप ये देख पा रहे हैं कि मेरी जो लर्निंग है वो अब तक कितनी हुई है, अभी कितना और सीखना बाकी है, जहां सीखा है वहां गैप कहाँ है, कैसे उसको रिजॉल्व करना है, हिमांशी को देखना है, किताबें पढ़नी है, प्रीवियस ईयर सॉल्व करने हैं या किसी और से डाउट लेने हैं, आंटी अंकल भैया दीदी से बात करनी है आस पड़ोस में, क्या करना है, है ना। तो रिफ्लेक्टिव, और ये टीचर के लिए भी होता है। अगर आप लेवल्स ऑफ टीचिंग की बात करोगे तो ये चीजें वहां भी आती हैं। एक है आपका मेमोरी लेवल टीचिंग, जहां सिर्फ याद करने या डेफिनेशन वगैरह पे थॉटलेस होता है ये। दूसरा है आपका अंडरस्टैंडिंग लेवल ऑफ टीचिंग, जहां आप चीजों को समझ रहे हैं, समझाया जा रहा है आपको। और तीसरा है रिफ्लेक्टिव लेवल ऑफ टीचिंग, जहां टीचर भी और विद्यार्थी भी अपना जो मेथड है, जो उन्होंने पढ़ाया या पढ़ा, उस पर प्रकाश डालेंगे कि वो कैसा रहा, चिंतन करेंगे और आगे उसमें कैसे इंप्रूव किया जा सकता है। तो इससे आप एक्टिव लर्निंग कर सकते हैं। जॉन डुई बात करते हैं लर्निंग बाय डूइंग की, प्रोग्रेसिव एजुकेशन की, प्रगतिशील शिक्षा, लैब स्कूल्स खोले थे इन्होंने शिकागो में ट्वेंटियथ सेंचुरी में अपनी वाइफ के साथ मिलकर, जिनको यूनिवर्सिटी एलिमेंट्री स्कूल्स भी कहा गया था। ठीक है, बात क्लियर हो गई बात यहां तक की। तो ये एक बेसिक सी बात है। प्लानेट एम हुसैन, बहुत बढ़िया। आउट।